सो हेलो और एक और वीडियो के अंदर आपका स्वागत है। जो चाबी आप मेरे हाथ में देख पा रहे हो, ये चाबी हमारी बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। ये आपके सामने खड़ी हुई है Tata Safari 2023 facelift और ये इसका एडवेंचर प्लस डार्क एडिशन है और ये आपको कॉस्ट करता है almost 24.44 lakh rupees ex showroom. और ये दिल्ली फरीदाबाद का प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ, ये आपके स्टेट में भी डिपेंड कर सकती हैं चीज़ें कि ये आपके वहाँ पे क्या आपको एक शोरूम और ऑन रोड कॉस्ट करेगी। ये मैं अपने यहाँ का बता रहा हूँ दिल्ली फरीदाबाद का एक शोरूम प्राइस। अब इस प्राइस पॉइंट पे क्या क्या चीज़ें ये गाड़ी आपको ऑफर कर देती है। टॉप मॉडल नहीं है ये, टॉप से नीचे वाला वेरिएंट है और कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो इसके अंदर आपको नहीं मिलते हैं, वो क्या है उनकी बातचीत करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल गाड़ी की लुक्स आप देख लो, ब्लैक कलर को थोड़ा मेंटेन करके रखते हो तो ये इतनी ही ज़्यादा शानदार लगती है, पूरी डेडली वाइब देती है, एकदम एकदम शाइनी ब्लैक कलर है, आप देख सकते हो डेप्थ है कलर के अंदर। और क्या क्या चीज़ें ये वेरिएंट आपको ऑफर करता है उनकी बातचीत करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल गाड़ी की चाबियों से स्टार्ट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके के यहाँ पे आपको दो नॉर्मल से की फॉब्स देखने को मिलते हैं। नॉर्मल इन दी सेंस मतलब ये पहले भी ऐसे ही आया करते थे और ये अभी भी ऐसे ही आते हैं। यहाँ पे आपको डोर्स को लॉक करने के लिए बटन मिल जाती है, अनलॉक करने के लिए बटन मिल जाती है। यहाँ से अपना फॉलो मी वाला फंक्शन जो है वो आप ऑन कर सकते हो और इस बटन के थ्रू आप अपना बूट जो है अनलॉक कर सकते हो। इस वेरिएंट के अंदर वो इलेक्ट्रिकली खुलेगा नहीं, बस अनलॉक होगा, वो खोलना आपको मैनुअली ही पड़ेगा। तो कुछ इस तरीके के यहाँ पे आपको चाबी देखने को मिलती है। सेम की फॉब्स हैं दोनों ही, सेम कंट्रोल्स के साथ है और टाटा का लोगो यहाँ पे आपको मिल जाता है। अब इनको रख लेते हैं पॉकेट में, प्रोडक्ट की बातचीत करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये है गाड़ी की डायमेंशन वगैरह देख लेना कितनी लंबी ऊंची चौड़ी है ये। और नो डाउट जैसा इसका स्टांस है गाड़ी देखने में बड़ी लगती है, इसकी फील इसकी प्रेजेंस भी वैसी ही है, शानदार लगती है। वीडियो में चीज़ें उन्नीस बीस समझ में आती हैं, उन्नीस बीस समझ में नहीं आती हैं, बट एक्चुअल जब लाइफ में आप इसको आके देखोगे तो आपको रियलिटी इसकी महसूस होगी कि साइज़ में काफ़ी बड़ी है और कलर के अंदर डेप्थ काफ़ी ज़्यादा है। पूरे कनेक्टेड से यहाँ पे आपको डीआरएस देखने को मिल जाते हैं जो कि यहाँ पे इंडिकेटर का भी वर्क करते हैं। नीचे आपको एक सिंगल प्रोजेक्टर मिलता है लो बीम हाई बीम के लिए। यहाँ पे सफारी मेंशन है, डिटेल देखो आप, मतलब डार्क क्रोम के अंदर यहाँ पे सफारी मेंशन है। नीचे फॉग लैम्प्स आपको मिलते हैं एज क्यूब टाइप, बढ़िया। और ये वेंट्स वगैरह जो आप देख रहे हो ये सब फंक्शनल है, ये मतलब ऐसा डमी नहीं है। फ्रंट में पार्किंग सेंसर्स आपको मिल जाते हैं इस वेरिएंट में। लोअर ट्रिम आप देखोगे थोड़ी मैट फिनिश में भी है, थोड़ी ग्लॉसी फिनिश में भी है और नो डाउट ग्रिल जो है शानदार लग रही है। मतलब हाँ, देख के लगता है कि यहाँ पे कुछ चीज़ यहाँ पे अपग्रेड हुई है। यहाँ पे कैमरा की प्लेसमेंट आपको मिल जाती है, नंबर प्लेट की प्लेसमेंट यहाँ पे आएगी। और जो टाटा का लोगो आप देख रहे हो ये भी थोड़ा डार्क क्रोम के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है। काफ़ी शानदार सा आपको बोनट देखने के लिए मिलता है इसका। ये लाइन्स वगैरह मतलब प्रॉपर इसकी मसल्स जो है वो दिखती हैं। यहाँ से भी आप देखोगे तो प्रॉपर एक कर्व जो है दिखता है इसका। साइड में क्लैडिंग वगैरह जो है इसका रेशियो बहुत शानदार है इतनी बड़ी गाड़ी के ऊपर, इसका रेशियो भी जो है अच्छे तरीके से दिखता है, नोटिस कर सकते हो आप इस चीज़ को भी। यहाँ पे हैशटैग डार्क मेंशन है, यहाँ ओ आर एम के नीचे अपना कैमरा एक और अपना जो है प्लेस किया हुआ, मतलब 360 डिग्री कैमरा जो है गाड़ी के अंदर बेसिकली आता है। यहाँ पे टायर्स की बात करें तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल जो टायर्स हैं वो हैं एम आर एफ के, और जिसका टायर सेक्शन है वो है यहाँ पे Two forty five fifty five R nineteen उन्नीस इंच के कुछ ऐसे आएंगे यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक अलॉयज, जो कि रियलिटी में मतलब आप नोटिस कर सकते हो कि काफ़ी बड़ी प्रोफाइल जो है इस बार इनको देखने के लिए मिलती है। 205 एम एम की बहुत बेहतरीन सी ग्राउंड क्लियरेंस आती है, जो कि अपने आप में एक शानदार चीज़ है। नीचे का जितना भी पार्ट आप देख रहे हो ये सब आपको एकदम मैट ब्लैक देखने के लिए मिलता है। डोर पैनल्स में यहाँ पे डिटेलिंग देखो, सफारी जो है एक अच्छे फॉन्ट में यहाँ पे आपको लिख के मिलता है, जो कि मतलब थोड़ा प्रीमियम सा टच लगता है। ओ आर वगैरह कुछ इस तरीके के मिलते हैं, ग्लॉसी ब्लैक। यहाँ पे इंडिकेटर्स हैं, यहाँ पे अपना कैमरा की प्लेसमेंट है और यहाँ पे कोई पडल लैम्प वगैरह जो है नहीं है। पूरी पैनोरामिक रूफ आती है, प्लेन विंडोज़ हैं, ये पिलर जो है एकदम ग्लॉसी ब्लैक मिलते हैं। रिक्वेस्ट सेंसर आपको मिल जाता है यहाँ पे। ये स्टिकर आपको देखने को मिलता है, सेलिब्रेशन स्टिकर जो इनका आता है, यहाँ से डलेगा गाड़ी के अंदर डीजल। और ये कैप आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से खुल जाता है। गाड़ी आपके अनलॉक हो तो जस्ट आपको ऐसे टैप करना और ये आप यूज़ कर सकते हो, मतलब एक्सेस कर सकते हो अपना। और पीछे भी यहाँ पे आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है, आगे पीछे दोनों में आपको डिस्क ब्रेक ही मिलेंगी। पीछे की साइड आते हैं तो नो डाउट अभी तो देखो डे लाइट में ऐसा आपके सामने से भी निकल जाएगी तो आपको ऐसा लगेगा क्या ही खास है इसके अंदर। बट जब रात में आप देखोगे, अभी मैं एक माउंटेन्स का ट्रिप करके आया हूँ बहुत शानदार सा, वहाँ पे मैंने इस गाड़ी को नोटिस किया, मेरे आगे आगे चल रही थी और ये प्रॉपर जब जलते हैं तो बहुत ही प्यारे लगते हैं, मतलब लगता है कि कुछ अपग्रेड हुआ है। तो ये कुछ इस तरीके का यहाँ पे एकदम कनेक्टेड सा पोर्शन आपको देखने के लिए मिलता है और थोड़ा मैटी फॉर्म में जलते हैं, ये प्यारे लगते हैं। एक्स्ट्रा बल्ब्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर्स वगैरह भी यहीं पे हैं, पीछे पार्किंग सेंसर्स भी हैं और यहाँ पे अपना रिवर्स कैमरा की प्लेसमेंट है। टाटा का यहाँ पे छोटा सा एक लोगो आपको मिल जाता है। ऊपर की साइड यहाँ पे आपको स्टॉप लैम्प देखने के लिए मिलता है, स्पॉइलर है, शार्फिन एंटेना है, रूफ रिल्स वगैरह है, वॉशर, डिफॉगर, वाइपर सब कुछ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। वोकल फॉर लोकल का यहाँ पे स्टिकर भी आपको मिल जाता है और ये आप देख सकते हो पूरा स्टांस कुछ इस तरीके से है इस गाड़ी का। स्पेयर व्हील जो है वो गाड़ी के नीचे आएगा। यहाँ पे बूट खोलने के लिए सिंपली यहाँ पे आपको एक बटन दी हुई है, जैसे आप प्रेस करोगे इसके अंदर है वो यहाँ पे, तो आपका बूट एक्सेस हो जाएगा कुछ इस तरीके से। ये मैनुअली खुलता है, इसके अंदर वो वाला मतलब जो फीचर है वो नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक टेलगेट नहीं है। ये कुछ इस तरीके से फिफ्टी फिफ्टी रिक्लाइन हो जाती हैं पीछे वाली सीटें, आगे सिक्सटी फोर्टी का ऑप्शन भी है। और ये सेवन सीटर वाला कॉन्फ़िगरेशन आप इसका देख रहे हो, ये कुछ इस तरीके से आप कर सकते हो। अगर आपको बूट स्पेस चाहिए तो ये सीटें कुछ इस तरीके से हो जाएंगी। अगर आपको बंदे बिठाने तो कंफर्टेबल डिसेंट यहाँ पे स्पेस आपको मिल जाती है, मतलब ऐसा कोई दिक्कत वाली बात होगी नहीं। सीट जो है पीछे वाली भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और यहाँ पे आपके जो चीज़ें दी हुई हैं वो भी मतलब एक प्रैक्टिकल यूज़ के हिसाब से दी हुई हैं। आपके मतलब फेस के ऊपर एकदम एसी वेंट्स हैं, ऐसा नहीं है कि आगे वाले फ्लो पे आपको डिपेंड रहना है। पीछे टाइप सी पोर्ट है, एक यूएसबी पोर्ट है, यहाँ पे नेट्स वगैरह आपको मिल जाते हैं सामान वगैरह आपका रखने के लिए। इनका फ्लो भी आप कंट्रोल कर सकते हो एसी वेंट्स का। तो ऑलमोस्ट जितनी प्रैक्टिकल सी चीज़ें हैं वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। बाकी यहाँ आएगी I guess इसकी टूल किट वगैरह, जी हाँ ये रही यहाँ पे। और ये कुछ इस तरीके से है, यहाँ पे बूट लैम्प भी आपको मिल जाएगा। और अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर की बातचीत करते हैं। और एक सेकंड, हाँ इसको बंद कर लेते हैं। और अभी चलते हैं गाड़ी के अंदर और अंदर की बातचीत करते हैं कि अंदर से आपको क्या क्या ऑफर करती है।
नो डाउट दरवाज़ों के अंदर वेट है, जो कि आप जितनी बार खोलोगे और जितनी बार लगाओगे वो एक सेटिस्फेक्शन जो है वो आपको ये गाड़ी देगी डेफिनेटली। अपना इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट के साथ यहाँ पे आपको मिलते हैं ओ आर वी एम्स। यहाँ पे पूरा लेदर वर्क आपको मिलेगा, इनके अंदर हल्का सा ब्लू टिंट आपको देखने को मिलेगा। चारों पावर विंडोज़ हैं, डार्क क्रोम में मिलेगा डोर लिवर। पावर विंडोज़ यहाँ पे मिलते हैं तो उनके कंट्रोल्स भी मिलते हैं और उनको मतलब लॉक करने के लिए अलग से डेडिकेटेड बटन भी दी हुई है। यहाँ पे ग्लॉसी ट्रिम्स वगैरह हैं, डार्क एडिशन है तो सब कुछ यहाँ पे आपको ब्लैक देखने के लिए मिलता है। अपहोल्स्ट्री जो है अपने आप में बहुत प्रीमियम है, मतलब ऐसा वीडियोस में शायद आपको जस्टिस भी ना होए, बट जब आप देखो तो आपको समझ में आएगा कि हाँ भाई कुछ तो यहाँ पे काम हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे तो स्पीकर सेटअप यहाँ पे है, बोतल होल्डर वगैरह है, ये इल्यूमिनेशन के साथ मिलती है ये लाइट, और काफ़ी बड़ा सा डोर पैनल है जो कि एकदम एंड तक जाता है नीचे, ताकि गाड़ी अगर ऐसे मड वगैरह में भी चलती है तो यहाँ से निकलते और अंदर जाते टाइम आपके कपड़े जो हैं वो गंदे ना हो। एक चीज़ जो यहाँ पे थोड़ी कम हो जाती है वो ये है कि ये सीट जो है ये आपको वेंटिलेशन फंक्शन के साथ नहीं मिलती हैं और ये मैनुअली एडजस्ट होती हैं। सिक्स वे मैनुअल एडजस्टेड है, बट इनके अंदर इलेक्ट्रिकल कोई भी एडजस्टमेंट नहीं मिलती है। एयरबैग के यहाँ पे आपको टैग्स देखने को मिल जाते हैं, हैशटैग डार्क यहाँ पे मेंशन है, और यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन आती है, और नीचे की साइड यहाँ पे दो पैडल्स हैं और डेड पैडल के लिए यहाँ पे डेडिकेटेड स्पॉट भी दिया हुआ है। और अभी बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर के बारे में। तो ये देखो, ये सीट कुछ इस तरीके से पीछे चली जाएगी और ये आप देख सकते हो व्यू ऑलमोस्ट आपको टॉप मॉडल जैसी ही यहाँ पे वाइब आएगी, बट कुछ कुछ चीज़ों में यहाँ पे आपको वो चीज़ फील भी होगी कि टॉप मॉडल जो है नहीं है। और अभी यहाँ से मैं आपको बटन प्रेस करके बता देता हूँ क्या क्या चीज़ें चेंज हैं। जैसे कि ये अभी मैंने एक बार यहाँ पे बटन प्रेस करी है, हल्की फुल्की सी लाइटें जो हैं इधर उधर जलनी स्टार्ट होती हैं, बट प्रॉपर तरीके से नहीं जलती हैं वो। एक बार और अगर मैं इस बटन को टैप कर देता हूँ तो कुछ इस तरीके से सब कुछ यहाँ पे ऑन हो जाएगा। ये देख लो, 360 डिग्री कैमरा आता है, नो डाउट काफ़ी अच्छे तरीके से वो अपना काम करता भी है। और एक सेकंड इसका फ्लो वगैरह जो है वो कम कर लेते हैं। तो अब बातचीत करते हैं सब चीज़ों के बारे में। देखो अभी तो डे लाइट है तो आपको कुछ ऐसी जगहें हैं यहाँ पे जो रात के टाइम बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं, जो कि दिन में आप नोटिस नहीं कर पाओगे। जैसे कि इसकी एम एन लाइट, मतलब ये इतने अच्छे तरीके से यहाँ पे दी है, मतलब ये एक सिंगल पैनल यूनिट है ये पूरी जो आप देख रहे हो, ये इसी के अंदर लाइट जलती है। ऐसा नहीं है कि कुछ अलग से सोचा हो और फिर अलग से मतलब ऐसा बिल्ड कर दियो। बहुत बढ़िया सा यहाँ पे आपको पैनल मिलता है। ये इसकी बातचीत करेंगे, फिलहाल यहाँ की बातचीत करते हैं। तो ये आपको प्रॉपर डिजिटल कॉकपिट आपको देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आप बहुत सारी चीज़ें नोटिस करोगे, जैसे कि सीट बेल्ट रिमाइंडर, किस किसने सीट बेल्ट लगाई है नहीं लगाई है, आउटसाइड टेम्परेचर टाइम क्या है, किस डायरेक्शन में आप खड़े हो, डी ई एफ का लेवल कितना है, क्वालिटी क्या है, बूट खुला हुआ है नहीं खुला हुआ है, कौन से मोड के ऊपर है, एवरीथिंग जो भी गाड़ी से रिलेटेड है वो सब आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगी। अब एक एक चीज़ गिनवाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, बट अगर आप चाहते हो तो एक छोटी सी डेडिकेटेड वीडियो मैं इसके ऊपर भी आपको बना के दे दूंगा। बट एडवेंचर प्लस वेरिएंट के अंदर, Adventure Plus Dark Edition के अंदर आपको यहाँ पे डिजिटल कॉकपिट मिलता है। यहाँ पे रेन सेंसिंग वाइपर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, आप देख सकते हो ऑटोमेटिक यहाँ पे आपको वाइपर्स मिलते हैं। ऐसे यहाँ पे हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स आपको मिल जाते हैं ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के साथ। ये वाला पैनल आपको मिलेगा, मतलब ये यूनिट जो बेसिकली आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के साथ मिलेगी। पैडल शिफ्टर्स यहाँ पे आ जाते हैं, ये माइनस का है, ये प्लस का है और एक अच्छी फील देते हैं और एक अच्छी पोजीशन पे भी हैं। स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो नो डाउट मतलब एक फेवरेट जो चीज़ें होती हैं उनमें से ये एक बन चुका है। बहुत प्यारा सा जो है इसका स्टांस है। इन हैंड फील जो है स्टीयरिंग की नो डाउट बहुत प्यारी है और ये एलिमिनेटेड टाटा के लोगों के साथ आता है तो थोड़ा और मतलब क्या कहते हैं सेगमेंट में भी कोई दूसरा प्रोडक्ट है नहीं ऐसा जो ये चीज़ कर रहा हो, तो स्टिल ये अपने आप में टॉप नॉच बहुत प्यारा लगता है। यहाँ पे कंट्रोल्स वगैरह आपको मिल जाते हैं, क्रूज कंट्रोल वगैरह यहाँ पे आता है, छः एयरबैग आते हैं गाड़ी के अंदर और यहाँ पे एयरबैग की मार्किंग आपको मिल जाती है। नीचे भी ग्लॉसी ट्रिम आपको मिलती है। एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। डैशबोर्ड दिखाता हूँ एक सेकंड में। ऊपर की साइड पूरी पैनोरामिक रूफ आती है, ये कर्टन आप देख सकते हो एकदम ब्लैक है और इसके अंदर भी यहाँ पे आप देखो तो एम्बिएंट लाइट आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो इसमें भी कोई कॉस्ट कटिंग नहीं करी है इस बार टाटा ने। और इधर की साइड वैनिटी मिरर है जो कि लाइट्स के साथ है और ऑटोमेटिक लाइट्स हैं, आपको मैनुअली नहीं जलानी है। ये सनरूफ के कंट्रोल्स हैं, वाइट लाइट आती हैं जो कि बहुत ब्राइट है। और यहाँ पे अपना पैसेंजर एयरबैग रिमाइंडर यहाँ पे आपको मिल जाता है। मैनुअल डिमिंग I R V M आता है। ये एक चीज़ मतलब लगी, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी यहाँ पे। यहाँ कोई टिकट होल्डर वगैरह जो है नहीं है और ना ही कोई वैनिटी मिरर है। डैशबोर्ड की बात करें तो नो डाउट फ्लो जो है चीज़ों का बहुत शानदार है अपने आप में। एक अच्छा खासा यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है आपको 10.24 इंचेस का, जो कि मतलब अच्छे खासे कलर्स के साथ आता है और देखने में बिल्कुल चाइल्डिश नहीं लगता है। यहाँ पे एसी वेंट्स आपको मिल जाते हैं। ये यूनिट जो है बहुत प्यारी लगती है, मतलब सारी चीज़ें टच में है। बूट आप यहाँ से खोल सकते हो, लॉक भी कर सकते हो। 360 व्यू आपको देखना है तो वो एक मतलब सिंगल टच से आप अपना एक्सेस कर सकते हो। और ये पूरी एसी यूनिट आपको कंट्रोल करने के लिए दी हुई चीज़ें और एसी के कंट्रोल्स वगैरह हैं। एम्बिएंट लाइट इसके यहाँ पे आती है। ये पूरा लेदर रैप्ड है और यहाँ पे भी आप देखोगे तो ब्लू कलर की स्टिचिंग वगैरह आपको मिल जाती है। नीचे की साइड एक यूएसबी पोर्ट है, एक टाइप सी पोर्ट है। यहाँ पे वायरलेस चार्जर भी आपको दिया हुआ है। ये अपने टरेन मोड्स आपको मिल जाते हैं, इको और स्पोर्ट की बटन यहाँ पे मिल जाती है और एक काफ़ी प्यारा सा गियर नॉब इस बार आपको मिलता है इसके अंदर। और ये पी आर एन डी और पी के सिंबल्स मिल जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक है, ऑटो होल्ड का फीचर है, कप होल्डर्स है, आर्म रेस्ट है जिसके अंदर आपको और चार्जिंग यूनिट्स मिल जाते हैं, जैसे कि एक ट्वेल्व का चार्जिंग सॉकेट ये है, एक यूएसबी पोर्ट है और एक टाइप सी पोर्ट भी आपको मिल जाता है और ये कूलिंग फंक्शन के साथ भी है। और यहाँ की बातचीत करें तो ये देखो इल्यूमिनेशन के साथ है, डुअल कंपार्टमेंट्स हैं और क्या सॉफ्ट तरीके से खुलता है, उसी तरीके से बंद भी हो जाता है। तो नो डाउट गाड़ी की जो वाइब है वो डेफिनेटली प्रीमियम है। बाकी आपके क्या ओपिनियंस हैं इसके बारे में ज़रूर शेयर करना कमेंट्स में। अभी चलते हैं रेयर सीट पे, वहाँ क्या मिलता है और किस तरीके से दी हुई चीज़ें, उनकी बातचीत कर लेते हैं। सो, अभी चलते हैं गाड़ी की रेयर सीट पे और पीछे की साइड आपको क्या क्या कंट्रोल्स मिलते हैं उनकी बातचीत कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे आपको कंपनी फिटेड कर्टन्स देखने के लिए मिलते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ मुझे पर्सनली तौर पे लगती है। थोड़ा प्राइवेसी मेंटेन रहती है और थोड़ा डायरेक्टली धूप भी अंदर की साइड नहीं आ पाती है, तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पे है। डार्क क्रोम में मिलता है यहाँ पे भी डोर लीवर, लेदर वर्क यहाँ पे एज it is दिया हुआ है। यहाँ पे स्पीकर और ट्विटर वगैरह आपको मिल जाते हैं। स्पेस के मामले में कोई कमी नहीं है, यहाँ पे भी यहाँ पे भी भर भर के आपको स्पेस मिलती है। सीट्स की पोस्टरिंग आप देख सकते हो, इनकी अपॉल्स्ट्री आप देख सकते हो, नो डाउट बहुत प्रीमियम सी फील होती है। अभी चलते हैं पीछे और बैठ के भी बता देता हूँ आपको कि किस तरीके से मिलते हैं यहाँ पे कंफर्ट से रिलेटेड कंट्रोल। एक नंबर की थर्ड आती है, पूरा मतलब ऐसा बाबूजी वाली फील देती है गाड़ी। मतलब अपना क्या कहते हैं, लेग रूम में कोई कमी नहीं है, थाई रूम में कोई कमी नहीं है। लेग रूम तो आप देख सकते हो, ये सीट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्टेड है, पाँच नौ के हिसाब से। यहाँ पे भी कोई कमी नहीं है, मैं आराम से बैठा हूँ कंफर्टेबली। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो कितना हेड रूम है मेरे पास, मैं एक नंबर तरीके से यहाँ पे बैठा हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। पॉकेट्स मिल जाती हैं दोनों ही सीट्स पे। बॉस फंक्शन आता है यहाँ पे एज it is, but ये आपको मैनुअली करना पड़ेगा कुछ इस तरीके से, ये देख लो। तो इसमें इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट नहीं मिलती है। नीचे की साइड यूएसबी पोर्ट है और एक टाइप सी पोर्ट यहाँ पे भी दिया हुआ है पीछे वाले बंदों के लिए। और जो एसी वेंट्स हैं वो आपको मिलते हैं बी पिलर्स पे। यहाँ पे लाइट्स आपको मिल जाती हैं, वाइट लाइट, ये अपना ग्रैब हैंडल्स एक दो और तीन ग्रैब हैंडल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और कर्टन्स की वजह से थोड़ी प्राइवेसी सी जो है वो मेंटेन रहती है, मतलब ऐसा लगता है कि आप बैठे हो अपने एक पर्सनल एरिया के अंदर, तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पे है। एक दो तीन चार पाँच छः एडजस्टेड हेड रेस्ट है यहाँ पे। और ये बीच में अपना कप होल्डर्स के साथ मिलता है आर्मरेस्ट, और काफ़ी स्टडी सा है, मतलब ऐसा नीचे की साइड तो नहीं लटक रहा है बिल्कुल भी। और ये है जी इसका पूरा व्यू, डैशबोर्ड का व्यू भी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से है। बाकी आपके क्या ओपिनियंस हैं वो बताना। और पीछे की जो सीट है वो एज यूजुअल जैसी होती है सेवन सीटर के अंदर, तो वो वैसी ही है, मैं बिल्कुल भी नहीं जाना चाहूँगा पीछे। और अभी चलते हैं गाड़ी के इंजन कंपार्टमेंट की तरफ कि इंजन कंपार्टमेंट में क्या आपको मिलता है और क्या पावर फिगर्स हैं उसकी। सो अभी बात करते हैं गाड़ी के इंजन कंपार्टमेंट के बारे में। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है टू लीटर्स का फोर सिलेंडर डीजल इंजन, जो कि ऑलमोस्ट डेवलप करता है 170 bhp, जो कि इसके हेड के ऊपर यहाँ पे मेंशन भी है क्रायोटेक 170। बेसिकली इसकी BHPs को ही डिनोट करता है। और 350 Nm का टॉर्क ये गाड़ी आपको प्रोड्यूस करके देती है। 50 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आती है, जिससे आप मान के चलो वही 14 से 16 के बीच में निकाल के दे देगी अगर आप तरीके से इसको चलाते हो। बेसिकली ऑटोमेटिक है तो इसमें इतना ही निकाल के देगी 14-15 के आसपास ये। बाकी पावर फिगर्स गाड़ी की अच्छी हैं, यहाँ पे इंसुलेशन अच्छी आपको मिल जाती है। यहाँ पे भी ये साइड में भी आप देख सकते हो, नो डाउट दोनों ही साइड बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे इंसुलेशन मिलती है। बैटरी प्लेसमेंट यहाँ पे है, ये पूरा इसका एयर फिल्टर है।
B S six phase two में काफ़ी पहले ही अपडेट हो चुकी थी ये। और ये नीचे की साइड यहाँ पे आपको फ्यूज बॉक्स मिल जाता है इसका, और ये कूलिंग फंक्शन वाली पूरी यूनिट आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो ये था इसका इंजन कंपार्टमेंट। और एक सेकंड इसको बंद कर लेते हैं, फिर मिलते हैं फटाफट से। सो ये थी आपके सामने 2023 टाटा सफारी, 2023 कह लो या फिर 2024 कह लो टाटा सफारी। ये इसका डार्क एडिशन था एडवेंचर प्लस, और कॉस्टिंग वगैरह मैंने आपको बता दी, फीचर्स क्या क्या मिलते हैं वो आपको बता दिए। अब आप कमेंट्स में बताओ कि ये गाड़ी आपकी नज़र में कहाँ स्टैंड करती है और इसकी ओवरऑल चीज़ें आपको लगी कैसी। वीडियो अच्छी लगी हो या गाड़ी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना और अपने वैल्यूएबल कमेंट ज़रूर ड्रॉप किया करो, ताकि कोई ले रहा हो या फिर सोच रहा हो उसको लेने की तो थोड़ा ओपिनियन बन सके किसी का, और हमें भी पता चले कि मतलब मार्केट में गाड़ी इमेज कैसी बना पा रही है। सो अच्छी लगी वीडियो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।